हेलो फ्रेंज गड़ मॉनिंग आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि छोटे पॉट्स में मैंने कैसे गार्डिंग कीवी है और छोटे पॉट्स में आप भी कौन-कौन से प्लांट्स लगा सकते हैं बहुत सारे नाम बताऊंगी मैं उन में से जो प्लांट्स आपको अ सकते हैं तो यह सारे प्लांट्स होंगे पेरीनियल जिसका मतलब सारे साल चलते हैं और जनरली जितने भी प्लांट्स होंगे सब सफेद कंटेनर में होंगे और कुछ हो सकता है प्लास्टिक के हों कुछ सेरेमिक के हों और कुछ आयरन या टीन के हो सकते हैं डबल कंटेनर मे हैं वो तो यह बहुत सारे options मैं आपको दिखा रही हूं और plants आप choose करते रहें अपने आप जो आपको अच्छा लगता है container mismatch अगर आपको लग रहा है तो आप अपने हिसाब से वो plant किसी और color के container में या किसी और shape के container में size के container में लगा सकते हैं तो आएए शुरू करते हैं कुछ containers corner से सारे white हैं और बहुत पतली से parapet wall है उसमें मैंने लगाया हुआ है तो देखिए कितने सारे line से हैं यह है हम लोग का enjoy pathos enjoy pathos बहुत ही खुबसूरत variegated leaf वाला एक trailing wine वाला प्लांट है मगर इसको मैंने थोड़ा bushy form में grow किया हुआ है ceramic में है ceramic container में देखिए कई साल से grow कर रहा है यह करीब दो साल से इसी container में है second plant बहुत ही humble बहुत ही easily available plant है singonium अगर इसके leaves थोड़ी छोटी है कोशिश करें जब छोटे container में आप gardening करें तो टॉल प्लांट ना ले दोनों चीज़े हूं लीज भी छोटी हूं टॉल भी ना हो तो वह proportionate लगता है तो यह singonium है क्योंकि singonium की ही varieties आती हैं जिन में बहुत बड़ी leaves भी होती है अगला है यह marble queen pathos यह देखिए plastic में है और यह bushy form में ग्रो किया है यह भी एक wine form में ग्रो करने वाला plant है मगर इसमें मैंने बुशी बनाया हुआ है इसको इसके trailing wine नहीं रखी वी है अब अगला है money plant simple golden pathos और यह देखिए यह काफी भर चुका है और यह एक ceramic container में लगा हुआ है और यह ceramic container में करीब दो साल धाई साल से लगा हुआ है यह एक और plant है जो हम लोग ने पहले देखा था marble queen pathos वही है यह pathos की एक variety है यह double container है यह black color का है इसके साथ यह है यह एक ceramic circular container है जिस मेंने hawathias लगाएवे हैं hawathias भी बहुत खुब सुरत होते हैं टॉल नहीं होते भरते चले आते हैं इनमें pups निकलेंगे और खुब सारे हो जाएंगे यह trailing wine है यह earthen pot में देखिए आपको जागता वर नजर आ रहा होगा मगर यह इसके साथ नजर नहीं आता क्योंकि यह छिप जाता है पूरी wine से और यह trailing wine है यह है succulent plant जिसको tangle hearts कहते हैं इसकी leaves बहुत खुबसूरत होती हैं और यह ज्यादा तर जितने भी plants में दिखा रही हूं यह सारे propagate हो जाते हैं cutting से multiply कर सकते हैं आप easily इसकी थोड़ इसी टहनी निकालके लगा देंगे और यह propagate हो जाएगा यह mother of millions है यह kalanchu यह kalanchoi की एक variety है इसके आप तरीका देखिए multiply करने का बहुत सिंपल है propagation का method जो यह tips में में यह निकलेवे हैं छोटे छोटे जो दिख रहे होंगे आपको बस यह plantlets हैं और plantlets से यह easily grow करता है यह देखिए जहां गिरेंगे यह plantlets grow करने लगेंगे यह त्यार plant है यह एक साथ मैंने खुब सारे plants लगाएवे हैं अलाकि यह tall होता है मगर जब यह tall होगा तो मैं इसको हटा के दुबारा इनसे propagate कर दूंगी जो यह यह यहां पर निकलेवे हैं बहुत सारे plantlets यह थोड़ा tall है square shape में है अलग अलग shape में आपको मिल जाते हैं containers कोई glass shape के होते हैं कोई circular होते हैं कोई square होते rectangular भी होते हैं rectangular भी बहुत pretty लगते हैं देखें यह rectangular है यह बहुत कुपसूरत लग रहा है दोनों में हम लोग इसमें एक similar चीज लगाई है मगर hair quality different इसमें मैंने लगाया हुआ है devil's backbone इसमें बहुत सारी टहनिया लगाई है यह भी plant बढ़ा हो जाता है मगर देखें मैं इसको trim करते जा रही हो हर जगे से trim यहां से trim इसके बाद इसको बढ़ने नहीं देंगे यहीं पर इसको trim करके रो प्लांट है यह snake plant snake plant भी यह simple सबसे common वाला snake plant है इसको मैंने पानी में propagate किया था इसकी leaf काटके बड़ी सी यह लगा दी थी यहां से अब छुट-छुटे pups निकल रहे हैं और यह container देखें ग्लास शेप में कितना खुबसूरत लग रहा है सारे shapes अलग लग हैं containers के अब यह वाला golden pups है जो हम लोगा simple money plant होता है और यह bushy form में grow किया है और यह वाला plant neon pups है neon color आपको दिख रहा होगा फरक दिख रहा होगा क्योंकि यह green के साथ है यह वाइन फॉर्म में grow करने वाला plant है यह आप लग सकते हैं यह जितने भी प्लांट दिखा रही हूं यह बहुत versatile है अलग-अलग तरीके से आप इनको grow कर सकते हैं यह वाला सफेद नहीं है मगर यह आम में प्लास्टिक कंटेनर में है यह BXN प्लांट रांट की वरैंटी है इसको चाहते हैं वीं भं जिस के जो लीव का शेप यह बहूं की फिन्स जैसा यहanson होता है यह बहुत प्लांट है और यह वाला प्लांट यह प्लुब्या की वरैटी है antos program fan रहिजario यह एक yellow की variety है यह भी आप देख रहे होंगे यह बहुत सुंदर container में यह भी pink अलकी leaves वाला हो रहा है devil's backbone यह winters आते ही इनमें leaves थोड़ी pink अलकी हो जाती है और यह जड़नी भी शुरू हो जाती है यह euphobia की वही variety है और यह बहुत pretty है in fact यह वाला plant मेरे को gift किया था मेरी एक बहुत अच्छी फ्रेंड ने और इसको मैंने यहां रखा हुआ है बिना छेत की है यह और यह छोटे container में बहुत ही pretty लगता है देखें अब बहुत minimum care में कई बार मैं इसको indoor यह सारे plants आप indoor भी रख सकते हैं कुछ दिन मैं indoor रखती हूं फिर थोड़े दिन बाद इनको बाहर shift करती हूं यह एक और snake plant की variety है यह क्रिप्टैंथस है यह एलो की varieties है क्रिप्टैंथस है यह वाला plant बहुत ही खुबसूरत plant है यह साइकस का है और आप इसके codex से देख सकते हैं यह काफी पुराना है यह करीब तीन साल पुराना है और यह चोटे से container में लगा हुआ है है double container में यह अलग से है इसको काले container प्लास्टिक container में ग्रोग किया था और इसमें ऐसे डाला हुआ है और यह हम लोग का एडीनियम है यह भी करीब तीन साल पुराना है codex से आप समझ गए होंगे इसको फ्रून करके छोटा रखा हुआ है और गर्मियों में इन में फ्लारिंग भी होती है तो देखें कितने सारे प्लांट्स हैं और सब कितने प्रिटी लग रहे हैं तो आप भी ज़रूर छोटे containers में कुछ plants लगाएं वो घर के अंदर भी इस्तमाल होंगे टेबल पर रखने के और बाहर भी बहुत खुबसूरत लगते हैं हल किसी केर थोड़ी से ज़्यादा करनी पड़ती है क्योंकि इनकी container का size छोटा है मिटी कम है और साथ में पानी इसमें जल्दी सूख जाता है तो विंटर्स में तो एकदम केर खास करनी नहीं पड़ती थैंक्स वर वॉचिंग